हेलो फ्रेंड, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे चैनल mehsaan stardust में। और फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में अब तक कितनी All Time Blockbuster movies आई हैं और बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की पहली ब्लॉकबस्टर मूवी कौन सी रही थी। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इसके साथ साथ ही हम बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की तमाम All Time Blockbuster movies की डिटेल आज की इस वीडियो में हम देने जा रहे हैं। और हमारी ये आज का वीडियो हमारे चैनल के बहुत सारे व्यूअर्स की विश पर बनाया जा रहा है। उम्मीद करता हूं कि दीगर व्यूअर्स को भी ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक्स ही हमारी असल अर्निंग है। तो चलें फ्रेंड, शुरू करते हैं हम अपना आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड, बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की पहली All Time Blockbuster movie का एजाज़ हासिल हुआ फिल्म किस्मत को। इस फिल्म को डायरेक्ट किया था ज्ञान मुखर्जी ने। फिल्म की लीड कास्ट में अशोक कुमार, मुमताज शांति, शाहनवाज शामिल थे और ये फिल्म नाइनटीन फोर्टी थ्री को रिलीज हुई थी। इस फिल्म का बजट था फाइव लैक्स और फिल्म ने इंडिया में फिफ्टी लैक्स के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की पहली All Time Blockbuster movie साबित हुई। महबूब खान की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी मदर इंडिया, फिल्म की लीड कास्ट में नरगिस दत्त, सुनील दत्त, राजेंद्र कुमार, राजकुमार शामिल थे और यह फिल्म पच्चीस अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी सेवन को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था फिफ्टी लैक्स और फिल्म ने इंडिया में फोर करोड़ के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की दूसरी All Time Blockbuster movie साबित हुई। के आसिफ की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी मुगले आजम, फिल्म की लीड कास्ट में दिलीप कुमार, मधुबाला, पृथ्वी, राज कपूर शामिल थे और यह फिल्म पाँच अगस्त नाइनटीन सिक्सटी को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था वन करोड़ फिफ्टी लैक्स और फिल्म ने इंडिया में फाइव करोड़ फिफ्टी लैक्स के कलेक्शन किए और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की तीसरी All Time Blockbuster movie साबित हुई। नेतन बोस की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी गंगा जमुना, फिल्म की लीड कास्ट में दिलीप कुमार, वैजयंती माला शामिल थे और यह फिल्म आठ दिसंबर नाइनटीन सिक्सटी वन को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था थर्टी से थर्टी फाइव लैक्स और इस फिल्म ने इंडिया में थ्री करोड़ फिफ्टी लैक्स के कलेक्शन किए और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की चौथी All Time Blockbuster movie साबित हुई। रमेश सिप्पी की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी sholay, फिल्म की लीड कास्ट में धर्मेंद्र, संजीव कुमार, हेमा मालिनी, अमिताभ बच्चन और जया बादुरी शामिल थे और ये फिल्म पंद्रह अगस्त नाइनटीन सेवेंटी फाइव को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था थ्री करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में फिफ्टीन करोड़ के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की पांचवी All Time Blockbuster movie करार दी गई। विजय शर्मा की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी जय संतोषी माँ, फिल्म की लीड कास्ट में कनन कुशल, भारत भूषण और आशीष कुमार शामिल थे और ये फिल्म तीस मई नाइनटीन सेवेंटी फाइव को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था सिक्सटी से सेवेंटी लैक्स के दरमियान और इस फिल्म ने इंडिया में फाइव करोड़ के कलेक्शन की और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की छठी All Time Blockbuster movie साबित हुई। राज कपूर की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी राम तेरी गंगा मैली, फिल्म की लीड कास्ट में राजीव कपूर, मंदाकिनी, दिव्या राणा, सईद जाफरी शामिल थे और यह फिल्म सोलह अगस्त नाइनटीन एटी फाइव को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था टू करोड़ सिक्सटी लैक्स और फिल्म ने इंडिया में नाइन करोड़ फिफ्टी लैक्स के कलेक्शन किए और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की सातवीं All Time Blockbuster movie साबित हुई।
सूरज आर बड़जात्या की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी मैंने प्यार किया। फिल्म की लीड कास्ट में बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के भाईजान सलमान खान, ये इनकी as a hero debut movie थी और उनका साथ दिया था भाग्यश्री, लक्ष्मीकांत बीरदे, आलोकनाथ और रीमा लागू ने। ये फिल्म उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था टू करोड़ सेवेंटी फाइव लैक्स और फिल्म ने इंडिया में चौदह करोड़ के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की आठवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। डेविड धवन की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी आंखें। फिल्म की लीड कास्ट में गोविंदा, चंकी पांडे, राज बब्बर, शक्ति कपूर, कादिर खान शामिल थे और ये फिल्म नौ अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था थ्री करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में चौदह करोड़ के कलेक्शन की और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की नवी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। सूरज आर बड़जात्या की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी हम आपके हैं कौन। फिल्म की लीड कास्ट में सलमान खान, माधुरी दीक्षित, आलोकनाथ, रीमा लागू शामिल थे और ये फिल्म पाँच अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था सिक्स करोड़ ट्वेंटी फाइव लैक्स और फिल्म ने इंडिया में seventy two crore forty seven lakhs के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की दसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। आदित्य चोपड़ा की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे। फिल्म की लीड कास्ट में शाहरुख खान, काजोल, अनुपम खेर, फरीदा जलाल और अमरीश पुरी शामिल थे और ये फिल्म बीस अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था फोर करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में fifty three crore thirty one lakhs के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की ग्यारहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। धर्मेश दर्शन की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी राजा हिंदुस्तानी। फिल्म की लीड कास्ट में आमिर खान, करिश्मा कपूर, सुरेश ओबराय, जॉनी लीवर शामिल थे और ये फिल्म पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था फाइव करोड़ सेवेंटी फाइव लैक्स और इस फिल्म ने इंडिया में forty three crore fifteen lakhs के कलेक्शन किए और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की बारहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। जे पी दत्ता की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी border. फिल्म की लीड कास्ट में सनी देओल, सुनील शेट्टी, अक्षय खन्ना, राखी गुलजार, जैकी श्रॉफ, तब्बू शामिल थे और ये फिल्म तेरह जून उन्नीस सौ सत्तानवे को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था टेन करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में thirty nine crore forty six lakhs के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की तेरहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। करण जौहर की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी कुछ कुछ होता है। फिल्म की लीड कास्ट में शाहरुख खान, काजोल, रानी मुखर्जी, सना सईद और सलमान खान इस फिल्म में सपोर्टिंग कैरेक्टर में नजर आए थे और ये फिल्म सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था टेन करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में forty six crore eighty seven lakhs के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की चौदहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। अनिल शर्मा की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी गदर एक प्रेम कथा। फिल्म की लीड कास्ट में सनी देओल, अमीषा पटेल, अमरीश पुरी शामिल थे और ये फिल्म पंद्रह जून दो हज़ार एक को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था उन्नीस करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में छिहत्तर करोड़ अठासी लाख के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की पंद्रहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। राजकुमार हिरानी की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी थ्री इडियट्स। फिल्म की लीड कास्ट में आमिर खान, आर माधवन, शर्मन जोशी, करीना कपूर, बमन ईरानी और ओमी वैद्य शामिल थे। यह फिल्म पच्चीस दिसंबर दो हज़ार नौ को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था सतहत्तर करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में दो सौ दो करोड़ पचानवे लाख के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की सोलहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई।
विजय कृष्णा आचार्य के डायरेक्शन में बनने वाली मूवी धूम थ्री। फिल्म की लीड कास्ट में आमिर खान, अभिषेक बच्चन, कैटरीना कैफ, उदय चोपड़ा शामिल थे और ये फिल्म बीस दिसंबर दो हज़ार तेरह को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था एक सौ पचपन करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में दो सौ चौरासी करोड़ सत्ताईस लाख के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की सत्रहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। राकेश रोशन की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी क्रिश थ्री। फिल्म की लीड कास्ट में ऋतिक रोशन, विवेक ओबराय, प्रियंका चोपड़ा, कंगना रनावत शामिल थे। ये फिल्म फर्स्ट नवंबर दो हज़ार तेरह को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था पचानवे करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में दो सौ चौवालीस करोड़ बानवे लाख के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की अट्ठारहवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। राजकुमार हिरानी की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी पीके। फिल्म की लीड कास्ट में आमिर खान, अनुष्का शर्मा, सुशांत सिंह राजपूत, बमन ईरानी, सौरभ शुक्ला शामिल थे और संजय दत्त भी इस फिल्म का हिस्सा रहे थे। यह फिल्म उन्नीस दिसंबर दो हज़ार चौदह को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था एक सौ बाईस करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में तीन सौ चालीस करोड़ अस्सी लाख के कलेक्शन की और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की उन्नीसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। कबीर खान की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी बजरंगी भाईजान। फिल्म की लीड कास्ट में सलमान खान, हर्षाली मल्होत्रा, करीना कपूर खान और नवाजुद्दीन सिद्दीकी शामिल थे। ये फिल्म सत्रह जुलाई दो हज़ार पंद्रह को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था एक सौ पच्चीस करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में तीन सौ बीस करोड़ चौंतीस लाख के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की बीसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी का एजाज़ हासिल कर पाई। नितेश तिवारी की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी Dangal. फिल्म की लीड कास्ट में आमिर खान, साक्षी तंवर, फातिमा सना शेख, जायरा वसीम और सानिया मल्होत्रा शामिल थे। यह फिल्म तेईस दिसंबर दो हज़ार सोलह को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था एक सौ बत्तीस करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में तीन सौ सत्तासी करोड़ अड़तीस लाख के कलेक्शन की और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की इक्कीसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। एस एस राजामौली के डायरेक्शन में बनने वाली मूवी बाहुबली टू। हालांकि एक साउथ इंडियन मूवी है लेकिन इसने हिंदी लैंग्वेज में काफ़ी स्ट्रॉन्ग कलेक्शन किया, तो इसलिए आज की इस लिस्ट में हमने इसे ऐड किया है। तो बाहुबली टू की लीड कास्ट में शामिल थे प्रभास, राणा दग्गुबाती, अनुष्का शेट्टी, तमन्ना भाटिया। ये फिल्म अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार सत्रह को रिलीज़ हुई। इस फिल्म का बजट था एक सौ पचासी करोड़ और इसने हिंदी लैंग्वेज में पाँच सौ दस करोड़ निन्यानवे लाख के कलेक्शन किए। ऑल लैंग्वेज में इंडिया में इसने यानी हिंदी, तमिल, तेलुगु में इस फिल्म ने एक हज़ार तीस करोड़ बयालीस लाख के कलेक्शन किए और फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन में एक हज़ार आठ सौ दस करोड़। और बॉक्स ऑफिस पर बाहुबली टू ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के लिए हिंदी लैंग्वेज में बाईसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। राजकुमार हिरानी की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी संजू। फिल्म की लीड कास्ट में रणबीर कपूर, परेश रावल, विकी कौशल, मनीषा कोइराला, दिया मिर्जा, सोनम कपूर, अनुष्का शर्मा और जिम सर्भ शामिल थे। यह फिल्म उनतीस जून दो हज़ार अठारह को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था छियानवे करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में तीन सौ बयालीस करोड़ तिरेपन लाख के कलेक्शन किए और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के लिए तेईसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी करार दी गई। संदीप वांगा की डायरेक्शन में बनने वाली मूवी कबीर सिंह। फिल्म की लीड कास्ट में शाहिद कपूर और कियारा आडवाणी शामिल थे और यह फिल्म इक्कीस जून दो हज़ार उन्नीस को रिलीज हुई। फिल्म का बजट था साठ करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में दो सौ अठहत्तर करोड़ चौबीस लाख के कलेक्शन किए और ये बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के लिए चौबीसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई।
आदित्य धार की डायरेक्शन में बनने वाली movie Uri the surgical strike, film की लीड कास्ट में विकी कौशल, परेश रावल, यामी गौतम शामिल थे और यह फिल्म ग्यारह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को रिलीज़ हुई। फिल्म का बजट था बयालीस करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में दो सौ पैंतालीस करोड़ छत्तीस लाख के कलेक्शन किए और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के लिए पच्चीसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी का एजाज़ हासिल कर पाई। ओम रावत की डायरेक्शन में बनने वाली movie Tanhaji the unsung warrior, film की लीड कास्ट में अजय देवगन, सैफ अली खान, काजोल, नेहा शर्मा और शरद केलकर शामिल थे। यह फिल्म दस जनवरी दो हज़ार बीस को रिलीज़ हुई। फिल्म का बजट था एक सौ पच्चीस करोड़ और इस फिल्म ने इंडिया में दो सौ उन्यासी करोड़ पचपन लाख के कलेक्शन किए और यह बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के लिए छब्बीसवीं ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई है और थिएटर्स पर रिलीज होने वाली बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की अब तक की आखिरी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई है। हालांकि सलमान खान स्टारर मूवी दो हज़ार इक्कीस की ईद पर ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली movie Radhe the most wanted Bhai, इस फिल्म के लिए कहा जा रहा है कि इस फिल्म ने ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर चार सौ करोड़ प्लस का कलेक्शन कर चुकी है, लेकिन ऑफिशियली इस कलेक्शन को किसी ने वेरीफाई नहीं किया, तो इसलिए आज की इस लिस्ट में हमने radhe the most wanted भाई को ऐड नहीं किया। और लास्ट मूवी हमारी छब्बीसवीं आती है tanhaji the unsung warrior. तो फ्रेंड, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की हिस्ट्री की तमाम ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवीज़ की डिटेल आप व्यूअर्स को प्रोवाइड की। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मौजूद इन तमाम ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवीज़ में आपके फेवरेट सुपरस्टार की कितनी मूवीज़ हैं, कमेंट सेक्शन में अपने फेवरेट स्टार का नाम और आज की इस लिस्ट में मौजूद उनकी मूवीज़ की तादाद को मेंशन करना न भूलिएगा। और व्यूअर, क्या आप बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की हिस्ट्री की तमाम ब्लॉकबस्टर मूवीज़ के ऊपर भी वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में इस सिलसिले में भी अपनी राय का इजहार करें। मैं आपके राय के मुताबिक वो वीडियो भी आप व्यूअर्स के लिए अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा। मुझे आपकी राय का कमेंट सेक्शन में इंतज़ार रहेगा। तो फ्रेंड, जाते जाते एक बार फिर आपसे कहता चलूँ कि हमारी आज की इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपने हमारे इस चैनल mehsaan stardust को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और साथ ही इस बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। हमारा आज का वीडियो देखने का आप तमाम व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया।